हालो फेंस वेलकम टूस्टेपपा ये सिनलेक्स एक्स्प्रेस के टोरियल और न्यू डिसक्शन में आपका बहुत बहुत स्वागत है 19 दिसंबर है आज इंपॉर्टन आर्टिकल और न्यूस को देखने वाले हैं तो आज एक्स्प्रेंड की टॉपिक को डिसक्स करेंगे हम लोग जिसपे की बहुत अच्छा लिखा हुआ है आर्टियाई टॉपिक है और जो आर्टिकल है उसमें से एक आर्टिकल हम ले रहे हैं सेम बाते ही अलग-अलग तरीके से कही जा रही है तो आप चाहें तो इसको बढ़ सकते हैं अधर्वाइस ऐसा कोई नया टॉपिक नहीं मिल रहा है अभी एक्स्प्रिस में जिसको की डिसकस किया जा सके तो जो हमारा टॉपिक इंपॉर्टेंट होगा उसको हम यहां पर देखने वाले हैं साथ में इंपॉर्टेंट न्यू किया जाए ताकि पूरा सेशन पूरा डिसकेशन और अच्छा होता जाए और वो आपको बेनिफिट करें आपका आपको यहां पर टाइम डिवोट करते हैं थाटी मिनट्स वो आपके लिए हलफुल साबित हो तो अपने कमेंट में सजेशन जरूर लिखा करें जो भी आप लाव या जो भी आपको लगता है कि चेंजिस आने चाहिए चीक है तो आइए शुरुवात करते हैं आज का इस रैटिंग का कोटेशन है सौकर्टीज का दो ओनली गोड इस नॉलिच आपका किसी भी चीज को लेकर के इग्नोरेंस आप पढ़ाई को लेकर के दिखाएं अपने हेल्थ को लेकर के दिखाएं लाइफ को लेकर के दिखाएं इओल विश इंपक्ट फॉर्ड इगिटिटिव मानर तो इस को यूज कर सकते हैं बहुत जह पर यह कोटेश आपका आपका आ सकता हैए ठीक्स में ओविसल आ सकता है अगे बड़ते हैं अब हम लोग explain के topic को discuss करने जा रहे हैं JS paper 2 में आ जाएगा RTI के उपर लिखा हुआ है कि कैसे जो right to information act है उसका misuse भी होता है और उस पे सही समय में information भी नहीं दिया जाता इन ही सारे बातों को यहाँ पर discuss दिया गया है शुरबात हो रही है आपको पता है कुछ दिनों पहले भी RTI News में था क्योंकि जो Chief Justice of India का office है उसको भी RTI Cambit में ला दिया गया अभी कुछ दिनों पहले ही और इसी को लेकर के यहाँ पर बात हो रही है जो अभी present हमारे Chief Justice of India है उनका ये मानना है कि काफी हट तक लोग भी इसका मिस्यूज करते हैं जो Informations है कई बार Information को निकालने की कोशिश की जाती है और वो उसका गलत इस्थमाल होता है दूसरा की Officials के दोरा भी सही समय पर कई बार जो Information है वो नहीं दी जाती है Denial of Information सबसे पहले इसी टॉपिक को डिस्कस किया गया देखिए इस पूरे discussion में आपको कुछ cases का नाम पता चलेगा कुछ event का नाम पता चलेगा वो important होगा इसको आप अपने notes वगरह में लिख लें क्योंकि क्योंकि RTI news में रहा है और काफी लंबे समय तक रहा है तो इसलिए questions बन सकते हैं आपके means exam में भी so December 16, 2015 का ये case है जेन तिलाल and mystery versus नागपन इन्होंने ये देखा पूरे case के दौरान इन्होंने ये भी कहा कि section 8 of the RTI जो है उसके accordingly ये कहा जाता है कि जितने भी informations होते हैं rightful informations है वो लोगों को मिलने चाहिए जिनका वो अधिकार रखते हैं who they are entitled to get that information they need to have that information but कई बार ये दिखा जाता है कि government officials के दौरा वो information को provide नहीं किया जाता है तो free flow of information होना बहुत ज़रूरी है public domain में जो की main मकसद है RTI का ताकि transparency को ensure किया जा सके और open governance का system और democracy को ensure किया जा सके इसके लिए denial of information नहीं होना चाहिए information लोगों तक पहुचना चाहिए आगे NGO की बात होती है कि NGO को भी RTI के ambit में रखा गया है DAV college trust and managing versus director of public instruction on September 17, 2019 का ये case है जिसमें bench of justice दीपक गुपता के bench ने ये clear किया था कि NGO's are not beyond the RTI Act NGO जो है वो RTI Act के बाहर नहीं है it is not beyond the RTI Act ये भी आप याद रखेगा अगर NGO का case आता है तो हमें कैसे इसको discuss करना है लेकिन इसमें काफी confusion है NGO के term में अब ऐसे NGO को RTI में रखने की बात की गई है जो public owned है जो जहां पर सरकार finance करती है उस NGO को इसके अंतरगत रखा जाएगा अब इसमें substantially financed का भी concept है कि किस financing को ये माना जाएगा कि वो सरकार की financing के अतरगत आती है और इसको RTI Ambit में रखा जा सकता है इस पर काफी confusion है जैसे NGO वगर में जनरली ये होता है कि कभी land वगर फ्री में दे दिया जाता है buildings फ्री में दिया जाता है ताकि वो जो NGO है सही मकसद से अपना काम आगे pursue कर पाए तो इसलिए NGO का जो ये observation है वो काफी confusing stage में है कि किन NGO को इस ambit में रखा जाए किसको बाहर रखा जाए कौन public money पर चल रहा है कौन इसके बाहर चल रहा है कौन directly controlled है politicians के द्वारा कौन इसमें नहीं आता है तो इसलिए इस पूरे issue को भी resolve करना बहुत ज़री है जो कि NGO से जुड़ा हुआ है आगे है time consume in replying ये तो आपको पता ही है कि अगर आप बात RTI में information निकालने की करते हैं तो उसमें समय बहुत जाता लगता है इसके लिए केस आया था CBSE का Central Board of Secondary Education versus Aditya Bandopadhyaya ये 2011 का केस था जिसमें की Supreme Court में ये कहा था Nation does not want a scenario where 75% of staff or public authority spend 75% of their time in collecting and furnishing information to applicants instead of discharging their regular duties इस केस में Supreme Court ने कहा था कि 75% of the time information को collect और furnish करने में लगाते हैं जबकि उसकी बजाए उनको discharge करने में ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए मतलब जो information मांगा जा रहा है वहाँ पर focus ज़्यादा करना चाहिए कि आप कैसे उस information की delivery करते हैं एक estimate भी है यहाँ पर as a fact आप इसको जूस कर सकते हैं कि 60 से 70 लाख RTI application फाइल किया जाता है भारत में हर साल कितना 60 तो 70 लाख भलेई आपने अभी तक एक भी RTI अपलाई नहीं किया है अगर आप मेंसे किसी ने भी RTI फाइल किया है तो बताएंगे जरूर comment box में और यहाँ पर यह data है कि 60 से 70 लाख आप्लिकेशन हर साल डाला जाता है फाइल किया जाता है अगर इसमें अगर अगर यह है कि सारा information लोगों को मिले तो लोगों को जातर वक्त अपना इधर देना पड़ेगा public authorities have used this observation while denying information ignoring the fact in the same case तो कई बार यह देखा गया है कि जो public authorities में काम करते हैं उनके द्वारा information को नहीं दिया जाता deny कर दिया जाता है या फिर जो facts होते हैं उसको ignore कर दिया जाता है तो obviously यह सब बातें आपका जो right to information है उसको नहीं ensure कर पाती है जिसको की इस सारे challenges हैं जिसको की address करने की बहुत जादा जरूरत है personal और public यह भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है तो एक case आता है गिरीश रामचंद्र देश पांडे वरसे Central Information Commission यानि की CIC जो की main head होते है इस RTI Act में CIC का यह 2012 का case है और यह भी bench थी यह bench भी थी justice case Radhakrishnan और दीपक मिश्राजी की तो इसमें भी इस case में क्या observe किया Supreme Court ने that the performance of an employee or officer is an organization is primarily a matter between the employee and the employer अब देखिए आप जब information मांगते हैं तो किसी भी public authority की information मांगते हैं कि वो जो public authority वो कैसा काम कर रही है कहीं पर काम ठीक से हो रहा है या नहीं कहीं पर कई पुल बना कुछ काम हुआ उस काम में क्या data कितना पैसा खर्च हुआ इन सब का भी आप information लेते हैं तो यहां पर यह observe किया गया कि जो performance होता है employees का officers का वो दो लों के बीच का होता है मतलब एक employee और जो employer है उनके बीच का होता है इसमें differentiate कर पाना कि कौन सा information public domain में जाया जाया कौन सा personal information है और कौन सा public information है तो उसमें differentiate किया जाता है और उसके बाद the discourse of which have no relationship to any public activity or public interest तो जो personal information obviously उसको किसी भी public activity पे या public interest में आगे नहीं आने दिया जाएगा on the other hand the disclosure of which would cause unwarranted invasion of the privacy of that individual तो कोई भी ऐस information जो किसी individual के privacy को harm करती है उसको भी public domain में नहीं आने दिया जा सकता so the central public information officer जो CPIC और state PIC होते हैं public information officers होते हैं यह लोग affiliate authority होते हैं satisfied with the larger public interest justify the disclosure of such information तो center level पर state level पर जो PIOs होते हैं वो affiliate authority होते हैं जो बड़े लेवल पर लोगों को अपना information provide कर सकते हैं किसी public authority से जुड़ा हुआ जो भी RTI के embed में आते हैं तो यह पूरा important issue है जिसको आपको समझने की जरूरत है कि कहां पर क्या क्या दिखते हैं public authorities कि basis पर डिनाई करती है information देने से कि हाँ वो रेसिजर नहीं दे सकते information नहीं दे सकते because वो personal information होता है and genesis of the law इसमें भी एक यहां पर जिक्र है कि यह जो शुरुरुआत हुआ का वो कहां सेवा 2005 में तो act बन गया लेकि इसके पहले कैसे शुरुआत हुई थी कि right to information लोगों के पास होना चाहिए इसमें केस आता है Supreme Court ने सबसे पहले इसकी बात की थी RTI Act की 1975 में ही जब उत्तरप्रदेश versus राज नरायन justice का case था उसमें केके Matthew के धिक्ष्टा में ये बात कही गई थी कि जो लोग है भारत के उनको ये पता होना चाहिए कि कैसे public activity होती है कैसे सरकार काम करती है और functionaries जो है वो कैसे work करते हैं ये सबकी जानकारी लोगों को मिलनी चाहिए और ये बात वहीं से start हुई थी उसके बाद जाकर के freedom of speech and expression की बात चीथ हुई और finally 2005 में ये act बन गया था लेकिन इसके पहले भी एक act exist करता था जो आटिया एक बनने के पहले था people's right to know in union of India versus association for democratic reform in 2002 तो इसको फिर change करके आटिया एक्ट को लाया गया था ये पूरी कहानी है जिसमें कि आपने challenges देखा RTI का RTI के basic facts आपको लग रखने हैं ये सारे challenges आपके answer writing में काम आ सकते हैं कैसे शुरुवात हुई Supreme Court के कौन-कौन से cases जो RTI से जोड़े में हैं वो सब हमने भी इसमें देखा है आगे way forward में क्या कहा जा रहा है वो देखते हैं अब देखे क्यों जरूरी है RTI act का आना और इसके ambit में हर public authorities का आना even politicians का आना क्योंकि क्या होता है जब आप सरकार चुनते हैं तो जो आम जनता है जो बहुत ज़्यादा जागरूक नहीं है somehow जब उनके पास ये information पहुंचती है तो वो सही तरीके से decision ले पाएंगे कि उनको किनको elect करना है उनको किनको चुनना है जो rule break करते हैं या rule makers होते हैं इसमें वो differentiate सही तरीके से कर पाएं इसके लिए उनके पास information का जाना बहुत जरूरी है कि जो candidate है उसका क्या criminal record है asset कितना है liabilities कितनी है क्या situation है इसी लिए electoral candidates का भी के भी जो personal information होते हैं वो उसको public domain में लाना जरूरी है ये 2012 में Supreme Court ने clear कर दिया था और उसके बाद काफी बदलाव आपको देखने को भी मिला है हलांकि आप तो बहुत सरे रूल और भी change हो गए है कि दो साल से ज्यादा जिसको सजा हो जाती है वो election ही नहीं लड़ सकते है आठ साल तक तो ये सब भी है नाव section 62 ये RTI Act का है बहुत important है section 6281J ये सब आप क्या रखेंगे तो section 6 में क्या कहा गया है applicant making request for information shall not be required to give any reason for requesting the information अच्छी बात है कि अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो आपको ये बताने की जुरूत नहीं है कि आप उस जानकारी का क्या करेंगे या क्या reason है आप क्यूं जानना चाहते है और any other personal detail और वहाँ पर आपको कोई personal detail देने की जरूरत नहीं है अगर आपको कोई जानकारी चाहिए RTI Act के द्वारा तो अब वही section 8.1.J में क्या कहा गया है information which cannot be denied to the parliament or a state legislature shall not be denied to any person under RTI Act तो यहां पर आप information को deny नहीं कर सकते हैं किसी भी person से you have to give the information coaching से जोड़ी भी है personal guidance के program में अभी huge discount available है लिकिन यह बहुत दिनों तक नहीं है अभी coming to the 5th December तक आपको यह जो भी discount इसमें दिया गया है वो मिलेगा उसके लिए आप contact कर सकते इस contact number पर Hindi medium और English medium दोनों में facility available है online as well as offline और यह बहुत ही कम समय के लिए अगर आपने से कोई भी जो भी तक effort नहीं कर पा रहा था परिशान है वो अगर पैसे की वज़े से या fees की वज़े से आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं तो वो भी approach कर सकते हैं इस program में यह बहुत कभी कभी opportunity आती है जब इस program में आपको कोई discount मिलता है personal guidance के program में इस में आपको जो भी detail है वो सब phone पर या मुखरी नगर में coaching में विज़े करने पर मिल जाएगा Now our next article is related to the citizenship amendment act और यहाँ पर फिर से असाम को लेकर के discussion हो रहा है और नौओपीस को लेकर के discussion हो रहा है कि यह जो act is not about Hindu and Muslim but it's all about the tribal people who is feeling insecure in their region Introduction में आपको पता है citizenship amendment bill जो कि अब act बन चुका है 2019 में amend कर दिया गया citizenship amendment act 19 citizenship act 1955 है उसको amend कर दिया गया है और इसके accordingly क्या कहा गया कि अफगानिस्तान बांगरादेश और पाकिस्तान के जो minority even persecuted minorities है which is Hindu, Sikh, Christian, Parsi, Buddhist, Jain इन 6 community को भारत में जो 2014 से रह रह रहे हूं उसके बाद enter किये हूं उनको नागरिक्ता दी जाएगी चीक है अब इसमें एक community को बाहर कर दिया गया which is Muslim Muslim को exclude कर दिया गया और इसकी वज़ा से यह जो act है यह इतना controversy का मुद्धा बन चुका है तो जो उद्देश इथा government का आर्टाइटर का यह मानना है कि वो fail हो गया यहाँ पर अब इसमें जो नॉर्सीस्ट का reason है वो अलग तरीके से परिशान है वहाँ पर अभी NRC को लाया गया था और इवन जो demand असाम के लोगों के चल रही है कि वहाँ से बाहर के लोग जो है उनको बाहर किया जाए वो तो उनका पूरा नहीं हो पाया बलकि इसके उलट जो यह नया act है उसमें और threat कर दिया वहाँ के लोगों के लिए तो अभी जब NRC का लिस्ट अपडेट हुआ था तो उसमें 4 million Muslims जो है उनका नाम NRC के लिस्ट में नहीं आया है वो लोग उससे बाहर है और यह सारे कई स अनाचरपदेश, Mizoram अभ यहां पर चकमाज, ट्राइब्स जो कि अनाचरपदेश और Mizoram में रहते हैं, ब्रूज जो Mizoram में हैं और त्रिपुरा में के जो Bengalis हैं यह सारे एक threat में हैं और यह सारे इनके अंदर के anxiety और insecurity आपको देखने को मिलेगी हाला कि government ने क्या किया अन और अनुज एक इस फिर आए रह जाए और इस फिर पर इस के अंतर में नहीं है इस बार मनिपुर को भी इसमें शामिल इस इसमें बहुत दिनों से डिमांड चल रहे थी कि मनिपुर को भी आ इलप के नंतरगत लागा जाए और इनरलाइन पर्मिट वहां पर भी लागो हो और इस हिसाब से चार राज तो आयलपी में आ गए हैं जो कि इस एक्ट में बाहर रखे गए हैं वहीं कुछ सिक्षिड्यूल एरिया में आने वाले जो ट्राइबल एरिया हैं जहां पर डिस्ट्रिट काउंसल है उसको भी से बाहर रखा गया जो कि आसाम तर पुरा वागले ह रीजन में आते हैं लेकिन तब भी बहुत सरे इशूज हैं जो की कांटेन्यूड हैं आउटसाइडर्स का जो इंग्जाइटी और फियर है वहां की ट्राइब्स में आज से नहीं बलकि बहुत दिनों से है यह ब्रूस चकमाज जो एज़ा माइगरिंट वहां पर गए हैं उनको लेकर के अकसर विवाद मिजोरब में खास करके बना रहता है नौर्थीस्ट में का जो रीजन है वो अभी अल्रेडी बहुत कॉम्प्रिकेटड बनावा है कॉन्फिक्ट वहां पर आज से नहीं बलकि बहुत पहले से ही है वहां के जो लोकल ट्राइब्स हैं उनके ब अमेंडमेंट एक्ट मनिपूर में काफी अधा क्राइसिस थी मनिपूर में काफी विरोध हो रहा था इस एक्ट का लेकिन मनिपूर को चुकी इसमें आयलपी मिला करके बाहर किया गया लेकिन फिर भी वहां पर आप अगर देखें तो मनिपूर में हिली और प्लेन दो तरी रहती है हमेशा वहां के जो ट्राइपीपल है मैती वगरा उनके बीच में काफी डिस्प्यूट रहता है और सारा कॉन्फिक्ट किस चीज का होता है कि उनके जो कल्चर हैं उनके जो लेंड राइट्स हैं जॉब अपॉर्शनिटीज है वो डिवाइड हो जाएंगे जब बाह को यहां पर भुलाया गया, रिफुजियोज को शरन दिया गया इसांशिप दिया गया है तो इसमें सबसे बिदा लोग असांं पर रुके हैं अभी से नहीं भरकी बाहरे से बाहरी लोगों के जा आना अना रहा है जब से टी और ओली का ट्रेड होता था साम ए का अने के पॉलिटिकल राइट्स पोजिशन यह सब बटे आपस में और यह एक इंसेक्यूरिटी इंजाइटी करता है वहां के लोकल पीपल में जिसको की खिलॉंग जियाज के नाम से जाना जा सकता है चीक है तो यह तर्म आप याद रखेगा प्रिलिंस में बन सकता है आपसे जो इं संवाप्राद भी लाए गया था असाम एकवर्ड में कहा जया था कि वहां कि जो बाहर के लोग है जो इलीगल इमिग्रेंस उनको बाहर कर दिया जाएगा लेकिन अभी इसमें क्या बोला गया है जो जए चैक्श्य जंशिंश्थ है कि इसमें जो यह इन मानर्रूटी कम्उ से होंगे बुद्ध, जेन, हिंदू वगरा होंगे उनको यहां पर नागिता दे दी जाएगी मतलब अब वो असाम से बाहर नहीं जाने वाले हैं तो यह वापिस से उनका जो एक इंग्जाइटी और इंसेक्यॉर्टी थी वो बरकरार रहे गए अब असाम और अधर नॉर्थ क्या होता है कैसे सिच्वेशन काम डाउन होती है क्योंकि सारे चीज़ें अभी बहुत ज़्यादा रिस्क पर हैं लेट सी वोट वापन फॉर्दर और तब हमें पता चलेगा कि एक्चुली में जो एक्ट है उसमें क्या बदलाव हो सकता है या सरकार कैसे इसको मैरेज करती है क्या जो सिच्वेशन अभी क्रेटेड है उसको कैसे हैंडल करती है यह हम आगे ही देख पाएंगे आए न्यूज में चलते हैं और आज का पहला न्यूज है NCLAT से रुड़ा हुआ NCLAT ने मिस्त्री जो केस चल रहा था एक्जुकिटिव चेर्मिन थे टाटा संस के नाम है साइरस मिस्त्री साइरस पलॉंजी मिस्त्री और इनको रिमूफ कर दिया था टाटा संस के जो बोड है उन्होंने 2016 में ठीक है इस पद से जो इनका एक्जुकिटिव चेर्मिन का पद था उससे रिमूफ कर दिया था इसके बाद ये केस NCLT में चला ठीक है NCLT में चला और वहाँ पर जो वडिक था वो टाटा संस के फेवर में आया था निकि मिस्त्री के खिलाफ आया था उसके बाद फिर ये केस को लेकर के पहुँचे एपलिये ट्रिबुनल में जहां पर फैसला मिस्त्री के सायरस मिस्त्री के पक्ष में आया है और ये कहा कि सायरस मिस्त्री को फिर से उनके पद पर रिस्टोर किया जाए जब तक कि उनका टेन्योर बचा हुआ है तब तक के लिए देखिए इ आपको NCLT और NCLAT के बारे में बहुत अच्छे से जानकारी होनी चाहिए इसका मतलब यहां पर आप समझ गए कि NCLT में जब कोई केस जाता है यहां पर जो भी फैसला आता है अगर आप उसे सहमत नहीं है तो आप फिर कुछ समय के बाद जो टाइम पीरिड होता है उसके करके आप सीधा सुप्रीम कोट में नहीं जा सकते यह भी आपको याद रखना है आगे बढ़ते हैं अगला न्यूज है स्मॉग टावर से जुड़ा हुआ है स्मॉग टावर लगाया जाएगा डेली में और इसमें 26 करोर रुपे तक का खर्च हो सकता है अगले साल इस पू स्मॉग को खतम करने के लिए जो यहां की सिचुशन बहुत खराब हो जाती है ऑक्टोबर के बाद उसको प्यूरिफाई करने के लिए एंवारमेंट को क्लीन करने के लिए यह स्मॉग टावर जगा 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 पर लगाया जाएगे और एबल तो प्रोवाइट क्लीन एयर यह अपने लोकेशन के तीन किलोमेटर के एरिया को क्लीन एयर वहां पर रखेगा तो यह इसकी खास बात है जिसे की 75,000 लाइफ जो है वो सिक्यूर रहेंगे प्रोटेक्टेड रहेंगे ऐसा गोर्मेंट के द्वारा क्लीर किया गया है तो यह इसकी बेसिक फैक्स है स्मॉ या बांगलादेश से चुड़ावा गुड न्यूस तो नहीं है लेकिन इसमें न्यूस यह है कि अभी एक टेक्निकल टॉक होने वाला था रिवर वाटर के शेरिंग पर जो की कैंसल हो गया है इस पे अभी बाते यह हो रही है कि सिजंशिप अमेंडमेंट एक्ट का बांगलादेश 54 रिवर का वाटर शेर करते हैं और जॉइंट रिवर कमिशन है इनके भी जो 1972 से फंक्शन में है और यहीं सारी चीजों की का असेस्मेंट करता है यह अगला न्यूस बहुत जादा इंपॉर्टन है अन्वारमेंट कंजर्वेशन से है नाम है होबारा बांट इसन में उसरा है जयाद रहेगा किया है वन्मेरबल स्टेटस है नस्तर आर्ट पारि節目 वेशन देद है कि आप यह जिवर का शिकार कर पink fino प्रोर्णूस में है जो इंटरंशल established बोर और नीश प्रोति से नवाफ तो उसके घ्रिम क्था राई स्वेधू फसे ने त्मनीज यह है और 둘 है बाषी मृश्टाइशन का टोकहसं सब्सक्राइण होती त के खिलाब बहुत सारे पैसे बोलेती है तो यह इस वज़े से न्यूज में बना हुआ है आई उसी इन में वल्नेरबल है यह आपको याद रखना है आज लेतना ही थैंक यू सो मच पीडियेफ आपको इस टेलिग्राम चैनल पर मिल जाएगा विच इस अधरेट पर जाए और आपको पसंद आए और पूरा लेक्चर तो आप लाइक करें कमेंट करें अपनी सजेशन जरूर भेजें थैंक यू